अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। Object oriented programming in Java lecture number two. आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि Java के फीचर्स क्या कौन-कौन से हैं, Java का आर्किटेक्चर क्या है और कुछ कमांड्स को हम लोग देखेंगे जिसमें डिस्प्ले की कमांड है। फिर हम लोग देखेंगे कि Data Types Java में कितने बिट्स पे या बाइट्स पे होती हैं और कौन-कौन सी Data Types हैं। फिर हम लोग देखेंगे कि आपके पास इन Data Types में या वेरिएबल्स में डाटा यूज़र से इनपुट कैसे लिया जा सकता है। इस लेसन में हम ये सब कुछ स्टडी करेंगे। प्रीवियस लेक्चर की बात करूं तो आप लोगों को याद होगा कि हमने डिफरेंट टूल्स देखे थे। एक्लिप्स आपके पास था, आपके पास Netbeans. फिर हम लोगों ने देखा कि Netbeans इंस्टॉल कैसे करते हैं, इसको डाउनलोड करना पड़ता है, जेडीके कैसे इंस्टॉल होता है, वो सारे हमने लास्ट टाइम पे प्रोसीजर्स देख लिए थे इसके। Java फीचर्स, Java फीचर्स की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला जो इसका मेन पॉइंट है वो है आपके पास Java जो है वो प्योर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। प्योर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज से क्या मुराद है कि आपको जितना भी कोड लिखना है वो within within a class लिखना है, क्लास से बाहर आप कुछ नहीं लिख सकते। अगर आपका मेन फंक्शन है तो वो भी किसी मेन क्लास के अंदर एग्जिस्ट कर रहा होगा। अगर आपने सी में या सी प्लस प्लस में काम किया हुआ है तो वो मेन फंक्शन आप ग्लोबली बना देते थे, कोई क्लास नहीं, कोई आपके पास ब्लॉक ऑफ कोड नहीं होता था, कहीं पे भी आप मेन का फंक्शन लिख लेते थे। लेकिन प्योर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में ऐसा नहीं होता, इसमें आपको एक क्लास बनाना पड़ेगी और उसी में ही वो मेन फंक्शन होता है। अगर आपको लास्ट टेम्पलेट याद हो तो उसमें भी आपको मैंने मेन फंक्शन दिखाया था क्लास में, बाकी हम इसको फर्दर डिटेल में भी देख लेंगे। Java जो है वो स्ट्रिक्टली या स्ट्रांगली टाइप्ड लैंग्वेज है। इससे क्या मुराद होता है कि आप जो भी वेरिएबल डिक्लेयर करोगे यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि उसकी डाटा टाइप क्या है, उसने मेमोरी कितनी लेनी है, ये चीज़ आपको पहले लाजमी बतानी पड़ेगी। और अगर आप वेरिएबल एक दफ़ा डिक्लेयर कर देते हो इंट टाइप तो आप उसको बाद में चेंज नहीं कर सकते कि आप बोल दो कि वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाए, करेक्टर में कन्वर्ट हो जाए। तो Java जो है वो स्ट्रिक्टली टाइप्ड लैंग्वेज है कि आपको हर चीज़ पहले डिसाइड करनी पड़ती है। लाइक वेरिएबल अगर इंटीजर है तो वो इंटीजर ही रहेगा आपके पास, इंटीजर के वैल्यूज़ को होल्ड कर रहा होगा। तो Java में एक ये चीज़ है। कुछ लैंग्वेजेस आपको ये सपोर्ट करती हैं कि आप वेरिएबल जो है वो अनोनमस बना लेते हैं, बाद में आप जिस टाइप का डाटा उसके अंदर स्टोर करते हैं वो अपने आप को चेंज कर लेता है और मेमोरी उस लिहाज से ऑक्यूपाई कर रहा होता है। Java has a virtual machine. Java में एक वर्चुअल मशीन का कंसेप्ट होता है। वर्चुअल मशीन की अगर हम सिंपल बात करें तो एक एप्लीकेशन है, एक सर्विस है जो कंप्यूटर के ऊपर इंस्टॉल हुई होती है और बैकग्राउंड पे एग्जीक्यूट हो रही होती है। इसका काम क्या होता है कि आपके पास जो Java प्रोग्राम का बाइट कोड होता है, ये बाइट कोड क्या होता है हम थोड़ी देर बाद नेक्स्ट स्लाइड में इसको स्टडी करेंगे। तो ये आपके जो बाइट कोड होता है इसको कन्वर्ट करता है एग्जीक्यूटेबल के लिहाज से कि आपके पास जो फाइल है Java बाइट कोड की वो एग्जीक्यूट हो सके।
Java जो है वो मशीन इंडिपेंडेंट और प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको पहले लेक्चर में भी बताया था कि ये आपके पास प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होती है। एक सिंपल सी हम बात लेते हैं, आपने सी या सी प्लस प्लस में काम किया हुआ होगा। जब आप कंपाइल करते हो तो आपके पास जो आखिरी फाइल बनती है वो होती है डॉट एक्जी। अगर मैं सी या सी प्लस प्लस की बात करूं, अब जो सी एक्जी फाइल है वो सिर्फ और सिर्फ विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पे एग्जीक्यूट हो सकती है। अगर लिनक्स पे उसको एग्जीक्यूट करवाना है तो अगेन वो नहीं होगी। मैक पे आप एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं तो डॉट एक्जी फाइल एग्जीक्यूट नहीं होती। मैक पे डॉट डी एम जी फाइल होती है। लिनक्स में आपको जो है फाइल की प्रॉपर्टी को चेंज करना पड़ता है एग्जीक्यूटेबल पे, तो वहाँ पे एक्जी फाइल जो है ना वो कुछ कोई मायने नहीं रखती बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम्स में। तो ये आपके पास बाइट कोड बनाते हैं बेसिकली, जैसे हमने ऊपर भी जिक्र किया है। तो जो बाइट कोड होता है ये आपके पास किसी भी मशीन पे जाता है, वहाँ पे JVM चल रहा होता है, वहाँ पे वो एग्जीक्यूटेबल्स बनाते हैं अकॉर्डिंग टू द प्लेटफॉर्म। तो इस तरह ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज हो जाती है। अगर हम Java की बात करें तो Java में हम मेन दो टाइप्स के प्रोग्राम्स लिख सकते हैं, एक एप्लीकेशंस होती हैं और एक एपलेट होता है। एप्लीकेशन लाइक आपका नोटपैड है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है या कोई डाउनलोड मैनेजर है, तो इस टाइप की जो एप्लीकेशंस हैं वो भी आप Java में बना सकते हैं। Java में आप एपलेट्स भी बना सकते हैं। एपलेट्स बेसिकली आपके वो एप्लीकेशंस होती हैं जो ब्राउज़र्स के अंदर चलती हैं, मतलब वो स्टैंड अलोन एप्लीकेशन एग्जीक्यूट नहीं होती, उसको रिक्वायर्ड होता है कोई ना कोई ब्राउज़र, उस ब्राउज़र में वो एम्बेड होती हैं और वो आपके पास एप्लीकेशन टाइप एग्जीक्यूट हो जाती है। तो आप ये भी Java में एप्लीकेशंस बना सकते हैं। Java Architecture की बात हम करते हैं। सबसे पहले कोई भी लैंग्वेज होती है तो हमें उसका कोड लिखना पड़ता है। तो Java Architecture में भी सबसे पहला काम क्या होगा कि आप लोग सोर्स कोड लिखोगे। सोर्स कोड के लिए आपको एडिटर रिक्वायर्ड होता है, वो नोटपैड भी हो सकता है या आप कोई और एडिटर यूज़ कर ले। तो हमने जो यहाँ पे यूज़ किया था एडिटर या एप्लीकेशन वो कौन सी थी? Netbeans, लास्ट जो हमने इंस्टॉल भी की है। Netbeans में हम लोग सोर्स कोड लिखेंगे और वो जो सोर्स कोड जिस फाइल में हम लिख रहे होते हैं उसकी एक्सटेंशन होती है dot J A V A dot Java. Source code लिखने के बाद हम लोग क्या करेंगे, प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे। Java कंपाइलर होगा वो उस प्रोग्राम को कंपाइल करेगा। कंपाइलर का बेसिकली मकसद क्या होता है कि आपके एरर्स को चेक करता है कि आपने कोई एरर्स तो नहीं किए हुए। अगर एरर्स हैं तो वो आपको वापस सोर्स कोड की तरफ ले जाएगा कि आप अपना सोर्स कोड ठीक लिखें। अगर आपके पास एरर्स नहीं होते कोड में तो वो आपको नेक्स्ट स्टेप पे मूव कर देता है और नेक्स्ट स्टेप पे आपको जो वो फाइल देता है वो होती है बाइट कोड। बाकी लैंग्वेजेस लाइक सी या सी प्लस प्लस में आपको एक्जी मिल रही होती है, यहाँ पे जो आपको फाइल मिलेगी वो होगी byte code. Byte code basically एक फाइल होती है या आप बोल लें सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो सिर्फ और सिर्फ virtual machine, Java virtual machine समझ सकती है कि मैंने इसको कैसे बाद में कन्वर्ट करना है एग्जीक्यूटेबल के अंदर। तो एक्जी फाइल जो होती है वो एग्जीक्यूटेबल या मशीन कोड होता है। तो बाइट कोड जो है वो मशीन कोड होता है Java वर्चुअल मशीन के लिए।
अब ये बाइट कोड जो आपके पास बना है, ये dot C L A double S dot class file होती है। ये आप बेसिकली जाती है इनपुट के तौर पे Java वर्चुअल मशीन को। Java वर्चुअल मशीन अगेन मैं आपको बता दी, एक सर्विस आप कह सकते हैं फ़िलहाल। वर्चुअल मशीन होती है, एक सर्विस होती है। इसमें इनपुट होती है byte code dot class file जो है, और ये इसको क्या कर देता है, कन्वर्ट कर देता है एग्जीक्यूटेबल के ऊपर। अगर आपके पास JVM डला हुआ है मैक ऑपरेटिंग सिस्टम पे, तो ये बाइट कोड की क्लास जो है कन्वर्ट करेगी इसको डीएमजी में। अगर आप विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो ये जो dot class byte code file है JVM के ज़रिए कन्वर्ट हो जाएगी डॉट एक्जी में। इस तरह बेसिकली ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट हो जाता है। हर ऑपरेटिंग सिस्टम का एक अपना JVM होता है, आपको इंस्टॉल करना पड़ रहा होता है। इसके मेजर यही काम होता है कि आपके पास बाइट कोड जो कोड है उसको लोड करता है, कोड को वेरीफाई करेगा, एग्जीक्यूट करेगा according to the system. System में जो सी ऑपरेटिंग सिस्टम है या जो हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स है उसके मुताबिक ये बेसिकली इन्वायरमेंट क्रिएट करता है और आपकी एप्लीकेशन को एग्जीक्यूट कर रहा होता है। और JVM of course operating system पे इंस्टॉल होता है और ये लगातार कम्युनिकेट कर रहा होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम और JVM के दरमियान आपस में कम्युनिकेशन हो रही होती है। JVM execution engine, Java virtual machine के एग्जीक्यूशन इंजन बहुत सारे हैं, वैसे उसमें हम दो की बात करेंगे। एक जीआईटी कंपाइलर होता है, एक Garbage Collector होता है। JIT means just in time compiler. इसमें क्या होता है, जब आपके पास बाइट कोड फाइल JVM के पास आती है तो वो इस जीआईटी को क्या करता है कि कोड को कंपाइल दोबारा करता है मशीन कोड में। ये लेकिन सारा काम होता है रन टाइम के ऊपर। डॉट क्लास फाइल हमने JVM को इनपुट में दी तो जीआईटी वहाँ पे जस्ट इन टाइम कंपाइलर जो है वो क्या करता है, उस बाइट कोड को कन्वर्ट करता है, मशीन कोड में ले जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम जिसको समझ सके उस कोड में ले जाते हैं आपको और एग्जीक्यूट कर देते हैं आपकी फाइल को। इसी तरह आपके पास होता है Garbage Collector. नाम से जाहिर हो रहा है Garbage Collector से क्या मुराद है, अनयूज्ड मटेरियल को वो क्या करेगा, मेमोरी में से रिलीज़ कर देगा, ख़त्म करता जाएगा ताकि आपके पास मेमोरी फ्री होती जाए। तो इसमें आपके पास क्या हो सकता है, वेरिएबल जो आगे यूज़ नहीं होने उनको भी ख़त्म, उनकी भी मेमोरी ख़त्म कर देता है। कोई ऑब्जेक्ट्स बने हुए हैं या कुछ इस टाइप का मटेरियल जो आगे आपको यूज़ नहीं होना, तो वो क्या कर रहा होता है, Garbage Collector उसको ख़त्म कर रहा होता है। हम कुछ मेन कमांड्स की बात कर रहे थे तो फर्स्ट हम उसमें देखते हैं ये डिस्प्ले। सी में आपने अगर कुछ डिस्प्ले करना होता तो आप प्रिंट एफ यूज़ करते थे। सी प्लस प्लस में अगर मैं बात करूँ तो सी आउट को आप यूज़ कर रहे थे। Java में अगर आपने कुछ डिस्प्ले करना है तो उसके लिए जो तरीक़ेकार है वो ये है, system S capital dot out dot print. ये फंक्शन आप कॉल करेंगे system dot out dot print और ब्रैकेट्स के अंदर आपने कोई भी मैसेज शो कर देना है। वो मैसेज आपको क्या होगा, डिस्प्ले हो जाएगा स्क्रीन के ऊपर।
एक और फंक्शन है system dot out dot print L N, इसका मतलब होता है प्रिंट लाइन। आगे आप मैसेज जो भी लिखते हो वो प्रिंट हो जाता है अगेन लाइन के ऊपर। इन दो में डिफरेंस क्या है? System dot out dot print ये आपका मैसेज शो करेगा और कर्सर इसके आगे ब्लिंक होना शुरू हो जाएगा, कर्सर नेक्स्ट लाइन पे मूव नहीं करेगा। इसी तरह अगर मैं बात करूँ system dot out dot print line की, ये आपके पास ये मैसेज डिस्प्ले करेगा और आपका कर्सर नेक्स्ट लाइन पे मूव कर जाएगा। ये आपको भी मैं डेमो में भी दिखा देता हूँ, ये आप कर सकती हैं। एक और चीज़, आपका जो यहाँ पे प्लस का साइन होता है, वैसे तो प्लस हमने कहाँ पे यूज़ करते हैं, न्यूमेरिक डेटा टाइप के साथ। दो न्यूमेरिक डेटा टाइप को एडअप करके आपको आंसर दे देता है। Java में आपके पास प्लस का साइन कंकैटिनेशन भी परफॉर्म कर रहा होता है। अगर आपके पास दो ऑपरेंड में से एक भी स्ट्रिंग टाइप का डाटा है तो वो क्या करेगा, उनको कंकैटिनेट कर देगा, आपस में मर्ज कर देगा दोनों को। तो ये हम लोग इसकी कुछ एग्जांपल्स को देख लेते हैं। अगर आपको याद हो तो हमने लास्ट टाइम पे एक एप्लीकेशन बनाई थी जिसका नाम हमने रखा था माई फर्स्ट एप्लीकेशन। मैं इसी को ही ओपन करने लगा हूँ। अगर आपको ये याद नहीं है बनाना तो आप लास्ट लेक्चर को विजिट कर सकते हैं, रिव्यू करें। उसमें हमने लास्ट में बिल्कुल एंड पे एक एप्लीकेशन बनाई थी, माई फर्स्ट एप्लीकेशन थी। मैं इस पर डबल क्लिक किया, डॉट Java अगर आप देखें तो ये हमारे पास फाइल है डॉट Java की। अब हमने इसमें क्या परफॉर्म करना है, हमने देखना है कि आप डिस्प्ले कैसे कर सकते हैं। तो ये जो मेन होता है फंक्शन, वो मेन फंक्शन का क्या मतलब होता है, आपकी एप्लीकेशन की एग्जीक्यूशन यहाँ से स्टार्ट होगी। तो मैं यहाँ पे ही कोड लिखना शुरू कर देता हूँ। हमने लिखा system dot out dot print और मैं यहाँ पे मैसेज शो करता हूँ, दिस इज लाइन वन। ठीक होगी बात। और आगे मैंने सेमी कॉलन दे दिया, टर्मिनेटर दे दिया। मैं यही एक और लाइन लिखने लगा हूँ नीचे पेस्ट करके, इसको हम बोलते हैं दिस इज लाइन टू। अब आप एक चीज़ देखना कि मैंने प्रिंट का फंक्शन कॉल किया था, system dot out dot print, means कि दिस इज लाइन वन, कर्सर इसके आगे ही ब्लिंक हो रहा होगा और साथ ही क्या लिखना शुरू कर देगा, दिस इज लाइन टू। अब हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं, या तो आप एफ सिक्स दबा सकते हैं या आपके पास ये ऊपर प्ले का बटन आ रहा है एग्जीक्यूट का, रन प्रोजेक्ट, इस पर क्लिक कर सकते हैं एफ सिक्स या आप इस बटन पे क्लिक करें। मैंने एग्जीक्यूट किया, नीचे अगर आप देखें तो आपके पास स्टेटस आ रहा है, एग्जीक्यूशन हो रही है। इस फेज को बोलते हैं कंपाइलेशन। एरर आएगा तो यहीं पे रुक जाएगा, अगर एरर नहीं होगा तो बाइट कोड, और बाइट कोड बेसिकली जाएगा JVM में और JVM आपको आउटपुट शो कर देगा एग्जीक्यूटेबल में। अगर आप यहाँ पे देखें ये आउटपुट विंडो में दिस इज लाइन वन और साथ ही उसने क्या लिख दिया, दिस इज लाइन टू। ये आपके पास आउटपुट विंडो इसकी आई हुई है, ठीक है। दिस इज लाइन वन और दिस इज लाइन टू इकट्ठा ही लिख दिया क्योंकि हमने यहाँ पे सिंपल प्रिंट लिखा हुआ था। अब आपके पास क्या ऑप्शंस हैं, या तो आप यहाँ पे आए स्लैश एन स्केप सीक्वेंसेस जैसे आप बाकी लैंग्वेजेस में यूज़ करते हैं, यहाँ पे स्लैश एन और यहाँ पे स्लैश एन आपने दिया, एग्जीक्यूट किया।
अब आप देखें दिस इज़ लाइन वन, एक लाइन में आया, कर्सर नीचे गया, उसने दोबारा लिखा दिस इज़ लाइन टू और फिर कर्सर नीचे गया और बिल्ड सक्सेसफुल, बाकी मैसेजेस आए। एक तो तरीका ये है कि आप इस तरह कर लें कि एस्केप सीक्वेंसेस दे दें। दूसरा जो बिल्ट इन फंक्शन है वो क्या है आपके पास print line, P R I N T L N आप यूज़ कर लें। दोनों पे मैंने ये यूज़ किया, मैं स्लैश एन हटा दिया। अब जब मैं एग्जीक्यूट करूँगा तो अगेन सेम आउटपुट आएगी कि आपके पास फर्स्ट लाइन आई है दिस इज़ लाइन वन और सेकंड नंबर पे आई है लाइन दिस इज़ लाइन टू, फिर स्लैश एन हुआ है और उसके बाद जो भी डाटा था वो आपके पास डिस्प्ले में आ गया, जो भी मैसेजेस थे। ये आपको यहाँ तक समझ आ गई। एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी अभी थोड़ी देर पहले, तो वो क्या है कि अगर मैं लिखता हूँ दिस इज़ लाइन, मैं प्लस का साइन देता हूँ और मैं लिख देता हूँ यहाँ पे टू। अब बेसिकली ये देखिए अगर प्लस के साथ भी स्ट्रिंग डाटा है, प्लस के आगे भी लेफ्ट और राइट साइड पे दोनों जगहों पे स्ट्रिंग डाटा है, तो अब ये आपको क्या करेगा, कंकैटिनेट कर देगा इन दोनों चीज़ों को। मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, अगेन सेम आउटपुट आई, मतलब वो साथ लिख देते हम या ना लिखते, तो प्लस का साइन जो है वो कंकैटिनेशन परफॉर्म कर रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेन प्लस टेन, अब दोनों आपके पास क्या है, न्यूमेरिक डाटा टाइप है, तो अब ये प्लस का ऑपरेटर क्या करेगा, इनको प्लस करके आपको ट्वेंटी दिखा देगा। अब आप उसने कंकैटिनेशन नहीं की, उसने वन ज़ीरो वन ज़ीरो नहीं आपको दिखाया, उसने यहाँ पे टू ज़ीरो कर दिया। तो ये जो कंसेप्ट होता है इसको आप बोलते हो ऑपरेटर ओवरलोड। Java ने प्लस का ऑपरेटर ओवरलोड किया हुआ है कि अगर आपके पास न्यूमेरिक Data Types आती हैं तो उसके लिए उसका बिहेवियर और होता है, अगर इसका ऑपरेंट जो है वो स्ट्रिंग टाइप हो जाता है तो उसका बिहेवियर और हो जाता है। तो इसको हम ज़्यादा डिटेल में देखेंगे जब हम ऑपरेटर ओवरलोड्स की तरफ पहुँचेंगे क्लासेस वगैरह में, इसको हम देख लेंगे, लेकिन आपको इस चीज़ का फ़िलहाल बेसिक लेवल पे पता होना चाहिए। ये हमारे पास हो गई थी डिस्प्ले करने के लिए कमांड। अगर मैं Data Types की बात करूं तो हमारे पास इंटीजर फैमिली है, हमारे पास फ्लोट फैमिली है, हमारे पास करेक्टर फैमिली है, हमारे पास बूलियन टाइप है। Data Types की अगर मैं बात करूं, इंटीजर फैमिली में ऑफ कोर्स पॉइंट्स के अलावा वाला सारा डाटा आ जाता है। बाइट हो गया, शॉर्ट हो गया, इंट हो गया, लॉन्ग हो गया। इनके आगे मैंने बिट्स भी लिख दिए हैं। बाइट जो है वो एट बिट्स पे होता है, एक बाइट पे होता है। शॉर्ट जो है वो सिक्सटीन बिट्स पे होता है, इंट जो है थर्टी टू बिट पे। ये आपके पास डिटेल आपको सामने शो हो रही है। इसी तरह आप फ्लोट की बात करूँ तो फ्लोट मत कौन से वैल्यू फैमिली होती है जिसमें आपके पास पॉइंट के बाद वैल्यूज़ आ सकती हैं। तो फ्लोट में फ्लोट एक आता है और एक डबल आता है आपके पास। डबल सिक्सटी फोर बिट तक सपोर्ट करता है और आपके पास फ्लोट थर्टी टू बिट तक की वैल्यू को स्टोर कर सकता है। इसी तरह आपके पास क्या होता है, करेक्टर फैमिली। करेक्टर जो है वो बेसिकली सिक्सटीन बिट के ऊपर होता है Java में। अगर आप सी की बात करें तो सी में एट बिट्स होते हैं क्योंकि वो आस्की कोड को लेके चल रहा होता है। यहाँ पे आपके पास जो करेक्टर है वो बेसिकली सिक्सटीन बिट पे है। सिक्सटीन बिट पे क्यों है? क्योंकि इसने ये यूनिकोड को भी सपोर्ट कर रहा होता है। यूनिकोड में अगर आप मीन्स चाइनीज़, उर्दू इस टाइप की लैंग्वेजेस को भी स्टोर करवाना चाहें तो वो भी आप करवा सकते हैं, इसलिए ये सिक्सटीन बिट के ऊपर है।
बूलियन की अगर मैं बात करूं तो बूलियन अगेन वन बिट के ऊपर होता है, ट्रू या फॉल्स होते हैं। अच्छा, अगर आप इनको देखना चाहते हैं कि वाकई जो बाइट है वो एट बिट्स पे है भी सही कि नहीं, तो इसके लिए आप प्रोग्राम लिख सकते हैं, उसमें आप कोड, एक कोड के ज़रिए इनको देख सकते हैं, बाइट, शॉर्ट, इंटीजर, लॉन्ग, इनके कितने बिट्स हैं वो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने सबके बारे में बता दिया है। अगर आप बाइट का SIZE देखना चाहते हैं तो एक लाइन लिखी हुई है बाइट डॉट SIZE, ये प्रॉपर, इस प्रॉपर्टी से आपको क्या पता चलता है कि बाइट के कितने बिट्स होते हैं। शॉर्ट, इंटीजर, लॉन्ग, करेक्टर, इन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। तो हम लोग देख लेते हैं, पहले बेसिकली बाइट को देख लेते हैं, बाकी आप लोग खुद चेक कर सकते हैं इजीली। हम लोग यहाँ पे आए, ये इस तरह लाइन किया, इसका मतलब क्या होता है, डबल स्लैश जो मैंने दे दिया, ये आपके पास लाइन जो है वो हो गई है, कमेंट हो गई है। अच्छा, यहाँ पे मैं लिखने लगा हूँ, सबसे पहले मैंने लिखा byte data type size is, ठीक है, मैंने प्लस का साइन दिया, ये ये तो मैंने डबल कोट्स में लिखा, एज इट इज़ आ जाएगा। अब बाइट का हमने देखना है तो मैंने लिखा byte, B capital B Y T E byte, फिर मैंने लिखा dot S I Z E, capital में आपने लिखना है SIZE, ठीक है। ये अब आपको क्या बता देगा कि बाइट का SIZE कितना होता है आपके पास, ठीक है। फिर मैंने दोबारा प्लस किया, अब देखें प्लस क्या कर रहा है यहाँ पे, कंकेटिनेशन परफॉर्म कर रहा है। पहले आपके पास स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग के बाद प्लस किया, जो भी डाटा आया वो एज अ स्ट्रिंग आपके पास कंकेटिनेट हो गया। दोबारा प्लस लिखा और साथ मैंने बता दिया कि इसमें इतने बिट्स होते हैं, जस्ट समझाने के लिए। अब हम इसको एग्जीक्यूट कर लेते हैं। अब मैंने एग्जीक्यूट किया तो वो क्या दिखा रहा है, byte data type size is eight bits. तो हमने भी ये देखा था कि आपके पास बाइट, एक बाइट में एट बिट्स होते हैं। इसी तरह आप लोग क्या कर सकते हैं, system dot out dot print line, और यहाँ पे हम बोल देते हैं इंटीजर के बारे में बोल देते हैं, int data type size is, और आगे आप प्लस लिख दें, और यहाँ पे आप लिखेंगे इंटीजर डॉट SIZE प्लस, और आप क्या कर सकते हैं बिट्स। ये आपने कंप्लीट किया। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ। अब वो आपको क्या दिखाएगा कि बाइट का एट बिट्स होते हैं, इंटीजर के थर्टी टू बिट्स होते हैं। तो आप लोग इस तरह भी देख सकते हैं कि अगर आपको किसी के ना पता चल रहा हो डाटा टाइप का कि इसकी कितने मेमोरी है, तो आप इस तरह इनको चेक कर सकते हैं कि कितने बिट्स के ऊपर ये आ रही है। आपका सबका लिखा हुआ है byte, short, integer, long, character, float, double, इन सब के लिए यहाँ पे आपको कोड मेंशन है।
ये तो बात हो गई Data Types की। बाकी लैंग्वेजेस की तरह ही हम Data Types को बनाते हैं, वो हम देख लेते हैं। मेन कमांड्स में से आज जो एक और हमारी मेन कमांड है वो है इनपुट लेना, कि आप किस तरह इनपुट ले सकते हैं। लाइक स्कैन एफ सी में होता था, सी इन सी प्लस प्लस में होता था, इसमें आपने किस तरह इनपुट लेनी है वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहला काम आपको क्या करना पड़ेगा, एक पैकेज इंपोर्ट करना पड़ेगा। अगर आपको याद हो सी या सी प्लस प्लस में आपने प्रोग्रामिंग की हो तो उसमें आपके पास हेडर फाइल्स का कॉन्सेप्ट होता था, हैश इंक्लूड और आगे आप हेडर फाइल का नाम देते थे। यहाँ पे वो हेडर फाइल की जगह पैकेजेस होते हैं, तो आपको यहाँ पे पैकेजेस को इंपोर्ट करवाना पड़ता है। तो सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, अपनी क्लास से ऊपर एक पैकेज इंपोर्ट करवाएंगे जिसका नाम है Java dot util dot scanner. Scanner means कि जो स्कैन करेगा आपका डाटा इनपुट लेगा, तो आपको ये पैकेज इंपोर्ट करवाना पड़ेगा। सेकंड नंबर पे आपको क्या करना पड़ेगा, Scanner एक क्लास है, इसका ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। आप ऑब्जेक्ट बनाएंगे और इस ऑब्जेक्ट के ज़रिए बहुत सारे फंक्शंस हैं जिनको आप कॉल कर रहे होंगे और उसके ज़रिए आप डाटा इनपुट लेते रहेंगे। अगर डाटा आपने इंटीजर में स्टोर करवाना है तो आपके पास है नेक्स्ट इंट। अगर आपने डाटा फ्लोट में स्टोर करवाना है तो नेक्स्ट फ्लोट है। इसी तरह आपके पास और भी बहुत सारे फंक्शंस हैं जो डिफरेंट Data Types में डाटा स्टोर करती हैं। इसको हम लोग देख लेते हैं। मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं एक वेरिएबल बनाया इंट, हम इसका नाम दे देते हैं टेम्प, ठीक है, इक्वल्स टू। अब यहाँ पे हमने बेसिकली क्या करना है, मैंने डाटा यूज़र से इनपुट लेना है, तो इनपुट लेने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस क्लास से ऊपर, ये जो आपके पास बाय डिफ़ॉल्ट क्लास बन गई थी माई फर्स्ट एप्लीकेशन, यहाँ पे आप आएंगे और इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट का कीवर्ड लिखेंगे Java dot util dot scanner, ठीक है। आप लोगों ने क्या किया, import Java dot util dot scanner, ये आप लोगों ने बेसिकली एक पैकेज को इंपोर्ट करवा लिया ताकि हम इसकी फंक्शनैलिटीज़ यूज़ कर सकें। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना पड़ेगा, वन टाइम आपको Scanner क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, scanner S C equals to new scanner, और यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा system.in कि हमने जो ये Scanner बनाया है ये इनपुट लेने के लिए बनाया है। आप ये चीज़ लिखेंगे Scanner एस सी, मतलब जैसे आप इंट टेम्प बना रहे हैं तो इसमें Scanner टाइप का एक वेरिएबल ऑब्जेक्ट बनाया एस सी, और इसको हमने बता दिया कि ये जो Scanner है इसने बेसिकली इनपुट के लिए यूज़ होना है। इसके बाद हमने क्या करना था, इंटीजर में डाटा इनपुट लेना है, तो मैंने लिखा S C dot next int, ये आपके पास आ रहा है डाटा, ठीक है। अब क्या होगा कि आपके पास जो भी डाटा इनपुट होगा स्क्रीन पे वो टेम्प के अंदर स्टोर हो जाएगा। और मैं साथ ही क्या करता हूँ, मैं कहता हूँ system dot out dot print line, और हम इसमें बोल देते हैं कि Temp equals to plus temp में जो भी डाटा पड़ा हुआ है मैंने यहाँ पे टेम्प लिख दिया, ठीक है, ताकि हमें पता चले टेम्प में जो भी डाटा है वो यहाँ पे आपको शो हो जाए। मैं इसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ दोबारा। यहाँ पे अब बेसिकली जो कर्सर ब्लिंक कर रहा है इसका क्या मतलब है, वो इनपुट लेने के लिए रुका हुआ है। मैंने यहाँ पे दिया टू ज़ीरो, एंटर दबाया तो उसने बोला टेम्प में ट्वेंटी पड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ से उसने इंटीजर में डाटा स्टोर किया और यहाँ पे आपको शो करवा दिया। ये आपके पास एक कंसेप्ट हो गया। इसी तरह आप लोग डाटा इनपुट ले सकते हैं फ्लोट में, डबल में, डिफरेंट टाइप आपके पास होते हैं। तो अगर आप मैं यहाँ पे लिखूँ एस सी डॉट नेक्स्ट लिखूँ तो ये आपको बता रहा है ये नेक्स्ट का फंक्शन क्या करेगा, स्ट्रिंग वेरिएबल में डाटा स्टोर करेगा। नेक्स्ट बाइट की बात करूँ तो वो बाइट के अंदर ही आपके पास ये जो राइट साइड पे आपको नजर आ रहा है ना लॉन्ग स्ट्रिंग, ये फंक्शंस की वो डेफिनेशन बता रहा है कि नेक्स्ट फंक्शन स्ट्रिंग फॉर्मेट में डाटा स्टोर करेगा, नेक्स्ट इंट इंटीजर में करेगा, नेक्स्ट फ्लोट फ्लोट में, नेक्स्ट डबल डबल में, नेक्स्ट बाइट बाइट के अंदर। तो यहाँ से आपको सारा सब डाटा मिल जाएगा कि आपने अगर कोई वैल्यू इंसर्ट करवानी है तो आप किस तरह करवा सकती हैं। तो एस सी डॉट नेक्स्ट के फंक्शन के थ्रू आप लोग डिफरेंट वेरिएबल्स में डाटा इनपुट कर सकते हैं। जब मैं बात करता हूँ मैंने स्ट्रिंग वैल्यू इनपुट लेनी है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, स्ट्रिंग वेरिएबल बनाना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मैंने नेम लिख दिया equals to S C dot next, ठीक हो गया। और अब मैं यहाँ पे बोल देता हूँ कि हम टेम्प की जगह नेम लिख देते हैं, नेम इक्वल्स टू नेम में जो भी डाटा पड़ा हुआ है। यहाँ पे हमने स्ट्रिंग वेरिएबल बनाया और हम लोगों ने इसमें क्या किया कि system dot out dot print line और नेम को हमने शो करवा दिया। अब मैं इसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे कोई भी नाम दिया, एंटर किया तो आपने उसने बता दिया name equals to this one. तो आप इस तरह एस सी डॉट एस सी हमने ऊपर बनाया हुआ है Scanner ऑब्जेक्ट, आपने जो भी नाम दिया हुआ है आपने वही यूज़ करना है। डॉट करके नेक्स्ट लिखें और उसके बाद आपके सारे फंक्शंस आ जाएंगे, जिस टाइप का भी आपके पास डाटा होगा आप उसको स्टोर कर सकते हैं। तो ये आपके पास मेन कमांड थी अगर आप लोगों ने डाटा इनपुट लेना हो। यहाँ पे आज का हमारा लेक्चर ख़त्म होता है। नेक्स्ट हम इसको आगे फर्दर लेके चलेंगे डिटेल में।